नमस्कार दोस्तों, इस चैनल पर आप सभी का एक बार पुनः स्वागत है। इस समय हम लोग टेंथ क्लास के social science के चैप्टर 18 अर्थव्यवस्था, सेवा क्षेत्र एवं अधोसंरचना का अध्ययन कर रहे हैं। इस अध्याय के पिछले वीडियो में हमने अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों के बारे में अध्ययन किया था और ये जाना था कि प्राथमिक क्षेत्र, द्वितीयक क्षेत्र और तृतीयक क्षेत्र क्या होता है और प्राथमिक क्षेत्र के अंतर्गत कौन-कौन सी गतिविधियां होती हैं, द्वितीयक क्षेत्र के अंतर्गत कौन-कौन सी गतिविधियां होती हैं और तृतीयक क्षेत्र के अंतर्गत कौन-कौन सी गतिविधियों को सम्मिलित किया जाता है। आज के वीडियो में हम अर्थव्यवस्था के इन क्षेत्रों का राष्ट्रीय आय में कितना योगदान है, इनकी हिस्सेदारी कितनी है और इसके साथ ही तृतीयक या सेवा क्षेत्र की भागीदारी बढ़ने के कौन-कौन से कारण हैं, इन सब बिंदुओं पर हम इस अध्याय में अध्ययन करेंगे। तो आइए हम आज का वीडियो आरंभ करते हैं। एक देश की राष्ट्रीय आय या सकल घरेलू उत्पाद अर्थात जीडीपी की गणना के लिए उस देश के प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों को आधार माना जाता है। इसके लिए सबसे पहले इन तीनों क्षेत्रों से प्राप्त उत्पादन के मौद्रिक मूल्य की गणना की जाती है। इसके पश्चात इन तीनों ही अलग-अलग क्षेत्रों से प्राप्त मौद्रिक मूल्य को जोड़ लिया जाता है। पिछला अनुभव यह बताता है कि आर्थिक विकास के साथ-साथ जहां प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों से प्राप्त आय में वृद्धि होती है, वहीं इनके तुलनात्मक योगदान में भी क्षेत्र परिवर्तन होता है, अर्थात राष्ट्रीय आय में इन तीनों ही क्षेत्रों की हिस्सेदारी में बदलाव होता रहता है। यह देखा गया है कि जैसे जैसे किसी देश का आर्थिक विकास होता है, वैसे वैसे कुल राष्ट्रीय आय में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान क्रमशः कम होता जाता है तथा तृतीयक या सेवा क्षेत्र का योगदान उस देश की राष्ट्रीय आय में बढ़ता जाता है। आर्थिक नियोजन के अट्ठावन वर्ष होने के पश्चात भारत की आय कई गुना बढ़ी है, परंतु इसके साथ ही यह बात भी स्पष्ट होती है कि इस अवधि में प्राथमिक, द्वितीयक और तृतीयक क्षेत्रों के योगदान में भी तुलनात्मक रूप से परिवर्तन होता रहा है। जहां सन उन्नीस सौ इक्यावन में प्राथमिक क्षेत्र का योगदान साठ प्रतिशत था, वह घटकर वर्ष दो हज़ार छह में इक्कीस दशमलव सात प्रतिशत रह गया और इसके पश्चात दो हज़ार ग्यारह में इसका योगदान सत्रह प्रतिशत रह गया। इसके विपरीत तृतीयक या सेवा क्षेत्र का योगदान जो उन्नीस सौ इक्यावन में अट्ठाईस प्रतिशत था, बढ़कर दो हज़ार आठ में चौवन प्रतिशत से भी अधिक हो गया, जैसा कि आप इस ग्राफ में देख रहे होंगे।
इस प्रकार स्पष्ट है कि भारत में तृतीयक या सेवा क्षेत्र का महत्व क्रमशः बढ़ता जा रहा है। आलेख एक में तीनों क्षेत्रों द्वारा उत्पादित वस्तुओं और सेवाओं को दिखाया गया है। यह वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर और वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह के उत्पादन को दिखाता है। हमने इस आरेख में दो वर्षों के आंकड़ों का उपयोग किया है क्योंकि यह आंकड़े तुलनीय अर्थात तुलना करने लायक हैं और प्रमाणिक भी हैं। आप इस आरेख में देख सकते हैं कि 40 वर्षों में उत्पादन में कितनी समृद्धि हुई है, कितनी वृद्धि हुई है। उत्पादन में तृतीय क्षेत्र का बढ़ता महत्व। वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर चौहत्तर और दो हज़ार तेरह चौदह के बीच 40 वर्षों में यद्यपि सभी क्षेत्रों में उत्पादन में वृद्धि हुई है, परंतु सबसे अधिक वृद्धि तृतीय क्षेत्र के उत्पादन में हुई है, जैसा कि आप यहाँ पर इस आरेख में देख पा रहे होंगे। परिणामतः वर्ष दो हज़ार तेरह चौदह में भारत में प्राथमिक क्षेत्र को प्रतिस्थापित करते हुए तृतीय क्षेत्र सबसे बड़े उत्पादन क्षेत्र के रूप में उभरा है। आलेख तीन में हम सकल घरेलू उत्पाद में क्षेत्रकों की हिस्सेदारी को प्रतिशत में बता रहे हैं। अधिकांश लोग कहाँ नियोजित हैं? सकल घरेलू उत्पाद में तीनों क्षेत्रकों की हिस्सेदारी प्रतिशत इस आरेख में दी गई है। अब आप 40 वर्षों में क्षेत्रकों के बदलाव के महत्व को प्रत्यक्षतः इस आरेख के माध्यम से देख सकते हैं। भारत के संदर्भ में एक उल्लेखनीय तथ्य है कि यद्यपि सकल घरेलू उत्पाद में तीनों क्षेत्रकों की हिस्सेदारी में परिवर्तन हुआ है, फिर भी रोजगार के मामले में ऐसा परिवर्तन देखने को नहीं मिलता। आरेख तीन में आप देख सकते हैं कि 1977-78 और 2017-18 और वर्ष 2003 में तीनों क्षेत्रकों में रोजगार की हिस्सेदारी को दिखाया गया है। आज भी प्राथमिक क्षेत्र सबसे बड़ा रोजगार का साधन बना हुआ है। आप देख सकते हैं 1977-78 में और वर्ष 2017-18 में दोनों ही जगह पर यहाँ पर सबसे अधिक हिस्सेदारी रोजगार के मामले में प्राथमिक क्षेत्र की ही दिख रही है। अब हम बात करेंगे तृतीयक या सेवा क्षेत्र की भागीदारी बढ़ने के कारणों की। भारतीय अर्थव्यवस्था के अध्ययन से यह स्पष्ट होता है कि पिछले 60 वर्षों में यद्यपि सभी क्षेत्रों के उत्पादन में वृद्धि हुई है, तथापि तृतीयक क्षेत्र की भागीदारी सबसे अधिक बढ़ी है। अब तृतीयक क्षेत्र देश में सबसे बड़े उत्पादक एवं आय सर्जक के रूप में उभरा है। भारत में तृतीयक क्षेत्र के योगदान में तेजी से वृद्धि हुई है। इसके कौन-कौन से कारण हैं, इनकी चर्चा हम आगे करेंगे।
स्वतंत्रता के पश्चात पंचवर्षीय योजनाओं का क्रियान्वयन किया गया। इससे देश में सार्वजनिक चिकित्सालय, शैक्षणिक संस्थाएँ, डाक एवं तार क्षेत्रों का तेजी से विस्तार हुआ है। देश में अनेक सेवाएँ जैसे परिवहन, बैंक, बीमा कंपनी, स्थानीय संस्थाएँ, सुरक्षा सेवाएँ, न्याय व्यवस्था आदि का विस्तार हुआ है। फलतः स्वतंत्रता के पश्चात इन सेवाओं का विस्तार तेजी से हुआ है और परिणामतः अर्थव्यवस्था में इनकी भागीदारी तेजी से बढ़ी है। दूसरा कारण है प्राथमिक और द्वितीयक क्षेत्रों का पिछले वर्षों में तेजी से विस्तार हुआ है। औद्योगिक क्रांति के साथ साथ देश में हरित क्रांति भी सफल रही है। इससे परिवहन, व्यापार, भंडारण, बैंकिंग जैसी सेवाओं की मांग बढ़ी है और परिणाम स्वरूप इन सेवाओं का तेजी से विस्तार हुआ है। आपको बता दें कि जब हरित क्रांति हुई और अनाज का अधिक उत्पादन हुआ तो उसको भंडारण करने के लिए गोदामों की आवश्यकता पड़ी, उसका परिवहन करने के लिए परिवहन साधनों की आवश्यकता पड़ी। तो इस तरह से तृतीयक क्षेत्र का विकास धीरे धीरे होता गया। प्रायः यह देखा गया है कि जैसे जैसे आय बढ़ती है वैसे वैसे व्यक्तियों द्वारा अनेक प्रकार की सेवाओं का उपयोग किया जाता है। आय में वृद्धि होने से व्यक्ति निजी अस्पताल, महँगे स्कूल, बदलते हुए परिवेश के साथ नई नई वस्तुओं की खरीदी, वाहनों का उपयोग करने लगता है। शहरों के साथ साथ गांवों में भी सेवाओं की मांग बढ़ी है। फलतः देश में सेवा क्षेत्र की भागीदारी का तेजी से विकास हुआ है। पिछले कुछ वर्षों में सूचना और संचार प्रौद्योगिकी पर आधारित अनेक नई नई सेवाएँ जीवन के लिए आवश्यक हो गई हैं। इससे देश में उपभोग के साथ साथ इन सेवाओं के उत्पादन में भी वृद्धि हुई है। ट्यूबलाइटों, television, cable connection, mobile phone, motor गाड़ियों, स्कूटर और motorcycle, computer, internet, call centre आदि ने भारत में उपभोक्ता वस्तुओं के बाजार को बहुत अधिक विस्तृत कर दिया है। फलतः सेवाओं के योगदान में वृद्धि हुई है। तृतीयक या सेवा क्षेत्र की भागीदारी बढ़ने का अगला कारण है वैश्वीकरण। वैश्वीकरण के परिणाम स्वरूप भारतीयों पर पश्चिमी देशों का बहुत प्रभाव पड़ा है। पहले सोच थी कि धन को बचाकर या गाड़ कर रखा जाए, किंतु आज भौतिकवाद पनप रहा है। हर व्यक्ति सारी सुख सुविधाएँ प्राप्त करना चाहता है। सिनेमा, खरीदारी, घर की सजावट, स्कूटर, कार आदि वस्तुएँ आवश्यक समझी जाने लगी हैं। आजकल छुट्टियाँ बिताने के लिए घूमने जाना आवश्यक समझा जाने लगा है। अतः बैंक, बीमा, पर्यटन, परिवहन, होटल आदि सभी प्रकार की सेवाओं की मांग बहुत अधिक बढ़ गई है। परिणाम स्वरूप सेवा क्षेत्र के योगदान में तेजी से वृद्धि हुई है।
मुझे उम्मीद है आप लोगों ने राष्ट्रीय आय में अर्थव्यवस्था के विभिन्न क्षेत्रों की हिस्सेदारी और तृतीयक या सेवा क्षेत्र की भागीदारी बढ़ने के कारणों को अच्छी तरह से समझ लिया होगा। अगले वीडियो में हम इस अध्याय के अगले टॉपिक पर बात करेंगे। अगर आप हमारा अगला वीडियो सबसे पहले देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबाकर नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिए। धन्यवाद।